आप सबी को जारकर नोटबुक के साइंस प्रोग्राम में हार्दिक सुआगा थे आज की ससन की सुरुआत करते हैं पिछले ससन में दिये गए अभास प्रसन से तो अभास प्रसन का उत्तर बहुत सरे भिदार्थे होने कोमेड बक्स में सही दिये हैं तो उसी का हम लोग भी से लेसन को देख लेते हैं वैसन क्या था कि क्या होगा जदी एक कांच की बोतल पुरी तरह से पानी से भर जाती है और उसके ढखकन को सील कर दी जाती है और उसका हम लोग फ्रीजर में डाल देते हैं तो उस बोतल के साथ क्या होगा पहला option था आपको कि पानी जो होती है प्रिजर में ड़नने के बाद जमने के बाद जो होगी बोतल पर बायमिंडले दबाब के कारण कांच की बोतल क्या हो जाएगी बिक्रित हो जाएगी Option B था आपके पास आखिरकार जो होती है बरप जो होती है वो कांच की बोतल को क्या कर देगी वो कांच की बोतल को तोड़ देगी Option C था आपके पास कि पानी के बरप में जमने के बाद कांच की बोतल का वजन बढ़ जाएगा और Option D था कुछ नहीं होगा तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा option B यानि कि आखिर का last तक क्या हो जाएगी बरप जो होती है उस कांच की बतल को तोड़ देगी तो चलिए इसका विसलेशन को आप देख लेंगे विसलेशन क्या कहती है कि जदी एक कांच की बतल पूरी तरह की नमने की सुद्धता निधारित करने के लिए ऊपईग किया जाता है और हाईडरो मेटर तरहल पदार्ट के घनत्यों को निधारित करने के लिए उपईग किया जाता है किस सिधांत पर आधारिते तो आपके पास चार उप्शन है Option A Archimedes का सिध्धांद, Option B, विशे सपक्छता सिध्धांद, Option C, सपक्छता का सिध्धांद, और Option D, अनिस्चता का सिध्धांद तो Lactometer और HydroMeter इन दोनों एकी सिध्धांद पर कार्श करते हैं और सिध्धांद का नाम क्या है? Archimedes का सिध्धांद यानि इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा Archimedes का सिद्धान्द चलिए इसका विसलेसन को आप देख लेंगे कि Lactometer और Hydrometer जो होती है वो Archimedes के सिद्धान्द पर कारिज करती है एक तरल पदार्ते में निलम्मित एक ठोस विश्थाफी दरब के बजन के बराबर बल से उत्तेजित होगा चलिए बढ़ते है आज का सिसन का next question और आज का सिसन का next सवाल है चांदी का सापक्च घनत्त क्या है तो आपके पास चार उप्सन दिएगे है उप्सन A 9.5, उप्सन B 7.2, उप्सन C 10.4, उप्सन D 10.8 तो चांदी का जो सापक्च घनत्त होती है वो कितना होती है 10.8 होती है चलिए इसका विसलेशन को आप देख लेंगे कि चांदी का जो सापक्च घनत्त होती है वो चांदी की घनत्त, बटे पानी की घनत्त से हम लोग प्राप्त करते है आज के सरसन का नेक्ट सवाल है कि दरब माजधम यानि कि गैसिय माजधम या तरल आवस्था में पुरी तरह से या आंसिक रूप से डूबी हुई बस्तू पर लगाया गया उच्छाल बल उस तरल पदारते के वजन के बराबर होती है जिसे सरीर क्या करती है विश्थापित क पास चार नियूटन के गतिक का दूसरा नियम देंगे आर्कमेडिस का सिद्धन्थ बताता है कि दरब में डूबे शरीर पर यानि बस्तू पर उपर की और उच्छालवा लगा जाता है चाहे वो पूरी तरह से यांक्सिक रूप से जलमगन हो तरल पदार्थे के वजन के बराबर है जो सरीर को विस्थापित करेगी बोस्तु को विस्थापित करेगी तेड़े बढ़ते हैं आज का नेक्ट सवाल है कि बिद्दुच मुगत्य विग्गान की स्थापना और नाम क उसको नाम भी दिया आपके पास चार ओप्सेन हैं माइखल फ्राडे जेम्स कलरक एंस क्रिस्चेन और स्टेड एंड ऑप्सेंटी एंडी मेरी अंध्रे मेरी एंपियर तो बताए किसने विद्दुच मुगत्य विग्गान की स्थापना क्या और उसका नाम रखा तो उसका अंसर हो जाएगा आम लोग के महान बेगानिक महान साइंटिस्ट महान इंजिनेरिस सदी का वह है माइकल फ्राडे तो चलिए आप लोग नोट कर लेंगे आज का सब्सक्राइब जिसका आंसर आपको कॉमेंट बक्स में कॉमेंट करके देना है कि मिलखित में से कौन सा उच सघ्यति रंण्ग तो फ्रावगनिक करेंने और प्सक्राइब इस प्रस्ण ने को घ्र में अगर Ap should बढ़ाना है तो ऑit बढान करके बताएंगे कि नमबर कोश्चन टेली वसिश कितना प्रभाइट किया जाई अगर आप चनल मनना है तो चैनल को सैंबिसक्रैब कर लिजा देगा ताकि रोज सुबर 11 वजे साइंस सेशन का जो अपडेट है वो सबसे पहले आपके पास पहुंचे That's all for today. जोहार जारकन. Thank you for attending the session.